साद और सादिया के साथ आप जिखे हदीस साद और सादिया देखो तिखाते अदम यह क्या? बाबर भाई, आपने नल क्यू बन कर दिया? नल तो खोले हैं नहीं शारिक भाई, जिस तरह आप साइकल दो रहे हैं इस तरह पानी बहुत जाया हो रहा है तो क्या हुआ हमारे घर में पानी कोई कमी थोड़ी है टेंकी में भी पानी भरा हुआ है और बड़ा वाला टेंक भी फुल है शारिक भाई ये पानी अल्ला पाक की एक बहुत किमती निमत है चाहे आपके पास पाने की कमी नहों लेकिन फिर भी आपको इस तरह पानी जाया नहीं करना चाहीए इसकी ऐमित आप ज़रा उनसे जाकर पूछिए जो बहुत दूर दूर से पानी भरकर लाते हैं मैंने सैकल तो रहा हूं अपनी चीजों को सास उत्रा रखना वी तो अच्छी बात है बीकुल है लेकिन इस तरह साइकल नहीं दोते जिस तरह आप डो रहे हैं भाबर बहाई इस बाड़ी मैं ही जीतूंगा इस बार नहीं शारिक भाई देखा शारिक भाई मैंने कहा था ना यह साइकल क्यों जाम हो गई यह इतनी रेत कहां से आ गई यह क्या बाबर भाई कहां चले गए यह सब क्या है यह मैं यह मेरे किस्तान में कैसे आ गया इतनी गर्मी कैसे हो गई हम बोतल भी खाली है यहां तो दूर दूर तक पानी नजर नहीं आ रहा अब क्या करूं आई आई पानी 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 आई नहीं है झान आई अ कि अ हो शुक्रलाय था यह जुक्षना में बच गया यह तो में ख़ाप देख रहा था इसा बाबर भाई भाई जी असलाम उलैकॉम रह्मत ल्माठ ल recommendation शारिक भ्हाई असलाम उलैकुम मुहिले करना चाहिए वेहाने करना ने एक हले हैं जिसमें अल्लापाक के आखरी नबी सल्लाब आलीय वालिही वसल्म ने एक सحाबी र्दी आल्लाप आ अजो को वुज़ करते हुए देखा तो इरशाद परमाया कि ये इसराफ कैसा तो सحाबी ने अर्स की किया वुज़ु मे इसराफ है तो प्यारे आका सल्लालाहु आलेही वाली वसल्म ने इर्शाद फर्माया हाँ चाहे तुम बहती हुई नहर के किनारे पर हो यानि अगर तुम बहती हुई नहर के किनारे पर भी हो तो वजू में भी पानी जाया नहीं करो अल्लाहु एकबर और हम कितना पानी जाया कर देते ह सही बात है मैं तौबा करता हूं कोशिश करूंगा कि कभी पानी जाय ना करूं और ना किसी को करने दू प्यारे बच्चों पानी एक बहुत पीमती नामत है इसके बगार जिंदकी का तसवर ही मुम्किन नहीं है और गर्मी के मुस्टब में तो इसकी जरूरत और भी बढ़ हैं तो कोशिश करें के पानी को जियाद से ज्यादा सेफ करें और बिल्कुल भी जाया नहीं करें साथ और साधिया के साथ आँ सीखें हदीश बच्चों का मदनी चैनल आ गया बच्चों का आ गया आ गया